लखनाओं के स्कूल में पिटाई, टीचर ने छात्राओं को मारा, पिटाई से एक छात्रा बिखोश, दूसरी पहुंची पुलिस स्टेशन उत्रप्रदेश की राजदानी लखनओं में शिक्षकोधवारा स्कूल में च्छात्राओं के साथ मारपीट के दो मामले सामे आए हैं दोलों ही मामलों में होमवर्क नहीं होने पर तीचर ने च्छात्राओं को मारा पीता ओर ढाटा है इसके बाद कक्षा नौवी की एक छात्र को अटैक आया है, उसके हाथ पैर मुड़ गए, उसे इस्पताल में भर्ती कराया गया है, वह दूसरे मामले में होमबर्क नहीं होने पर टीचर ने छात्रा को थपड जड़ दिये, जिसके बाद छात्रा ने मां के साथ थाने में माम काम नहीं कंपेट कर पॉइंट काट लेंगे, उसके बाद में ऐसे ही नौर्मा लेक टेस्ट वा तो उसमें जीरो आया है, उसमें गजल में भी डाटा इंको और उसी से इसी तवियत खराब होगी है, तो क्या कोई वहां पे टीचर जो है, इनको लेके लाई थी कि आप लेक आपके, तो डॉक्टर्स नेया ट्रीटमेंट देना सुरू गिया, तो इसकी क्या पोजिशन होए थी जब स्कूल से आई है, इसका सर बहुत दर्द हो रहा था और इसके हाथ प्यार में टेने हो गए, पहले मामले में बेहोश्वी लड़की का नाम अदिती मिश्वा है, व कुछ बोले ही पाई उसका मही पर रहाल खराब हो गया, टीचर में सीदे बोला कि बस बच्चे को आप लेगा है, उन्हों ने कोई दवाई नहीं थी, उन्होंने काल किया कि आपको बच्चा बहुत रो रहा है, बीमारा उसको ले जाए, तुरंद की तुरंद की तुरंद दौब आपने मांगी तो क्या बोले, वो बोली दवा है नहीं और उसको खाली पर दवाउचर करना है, यहां पढ़ने वाली छात्रा को टीचर देव्या सिंग ने होमवर्क नहीं करने पर कई थपड चड़ दिये, इसके बाद छात्रा ने माकी साथ खाने जाकर मामला बीते देनों स्कूली बच्चों के साथ शिक्षकों द्वारा कई मारपीट के मामले सामने आए हैं कुछ में शिक्षा और पलिस विभार की ओर से कारवाई भी की गई थी लेकिन इसके बाद भी बच्चों के साथ मारपीट के मामले कम नहीं हो रही है